आज इस वीडियो में हम सर्दियों में खिलने वाले पांच ऐसे फ्लावर प्लांट के बारे में जानेंगे जो देखने में तो बहुत ही खूबसूरत होते हैं और इन सारे प्लांट को लगाना बहुत ही आसान होता है। अगर आपसे फ्लावर नहीं लगते हैं, आप उनकी सीड ग्रो करते हैं, सीड नहीं लगती है, या फिर आप हर सीज़न इनको लाकर इनकी सीड नहीं लगा सकते हैं, इनकी प्लांट नहीं लगा सकते हैं, तो अगर इन सारे प्लांट को आप एक बार लगा देते हैं तो आप देखेंगे कि आपके गार्डन में हमेशा ये फ्लावर रहने वाले हैं। जैसे सर्दियों का सीज़न शुरू होगा इनमें फ्लावर आना शुरू हो जाएंगे। तो एक बार इन प्लांट्स को आप लाकर लगा देते हैं तो आपको बार-बार नहीं लगाना पड़ता है। तो चलिए जानते हैं कैसे आप इन सारे प्लांट्स को लगा सकते हैं, कौन-कौन से ये प्लांट्स हैं। तो पहले नंबर पर है ये है गुलदाउदी। गुलदाउदी के बिना तो गार्डन अधूरा रहता है। गुलदाउदी को कटिंग से लगा सकते हैं या फिर नर्सरी से आपको एक छोटा सा प्लांट ले आना है। इसका जो भी कलर पसंद हो, ये बहुत सारे कलर में उपलब्ध रहती है। जैसे आपको पिंक, वाइट, येलो, रेड, जो भी कलर आप चाहते हैं, एक छोटा सा प्लांट अगर आप लाकर लगाते हैं तो आप देखेंगे कि अगले सीज़न में इसकी बहुत ही अच्छी ग्रोथ होगी। एक छोटा सा प्लांट काफ़ी ज़्यादा घना हो जाता है। यहाँ पर ये आप देख सकते हैं कि ये येलो वाली गुलदाउदी है। हम इसे अपने गार्डन में करीब पच्चीस रुपए का एक छोटा प्लांट लाए थे तीन साल पहले। अब इस समय हमारे गार्डन में दो साल से सर्दियों के मौसम में काफ़ी दूर में ये फैल जाती है। इस प्लांट की कटिंग मिल जाती है तो इसकी कटिंग भी लगा सकते हैं। इसकी कटिंग आप जुलाई से लेकर सितंबर अक्टूबर के बीच कभी भी लगा सकते हैं। बस जो, जो जून और जुलाई में इसकी कटिंग लगेगी उनके फ्लावर्स जल्दी आएंगे। अगर आप इसको थोड़ा लेट लगाते हैं सितंबर अक्टूबर में तो ये आपको जनवरी से लेकर मार्च में फ्लावर देगी, क्योंकि ये चार से पाँच महीने इनमें फ्लावर आते रहते हैं तो इनके फूल जल्दी गिरते नहीं हैं। एक बार इनमें फ्लावर आ गए तो करीब एक से दो महीने तक बिल्कुल फ्रेश इसी तरीके से खिले रहते हैं। तो अगर इस प्लांट को आप अपने गार्डन में लगाते हैं अलग-अलग तरीके के, अलग-अलग कलर के, तो आपके गार्डन में फूलों की कमी बिल्कुल भी नहीं महसूस होगी। एक ही फ्लावर आपके पूरे गार्डन की शोभा को ये बढ़ा देगा। तो ऐसे में आप गुलदाउदी को कटिंग से या फिर इनके प्लांट को लाकर इस सीज़न लगा सकते हैं। ये अभी जो सीज़न है गुलदाउदी नर्सरी पर आना शुरू हो जाती है, इसका भी छोटा प्लांट आपको मिलेगा। तो अगर इसका प्लांट आप पर लाकर लगाते हैं तो जैसे ही सर्दी का मौसम शुरू होता है तो इसमें फ्लावर आना शुरू हो जाएंगे। दूसरा जो बेहद कॉमन प्लांट है ये है मैरीगोल्ड गेंदा। गेंदा को सीड से ग्रो किया जाता है या फिर इनको आप कटिंग से भी लगा सकते हैं।
गेंदा वैसे तो सर्दियों के मौसम में, बारिश के, गर्मी के मौसम में, सभी मौसम में लगता है, लेकिन जो सबसे ज़्यादा लोग इसको लगाना पसंद करते हैं वो है सर्दी के मौसम में। आपको अलग-अलग तरीके के नर्सरी पर गेंदा के फ्लावर मिल जाते हैं, जिसमें आपको बहुत सारे कलर मिलते हैं। गेंदा को आप कटिंग से लगा सकते हैं, सीड से लगाते हैं। गेंदा को अगर आप एक बार अपने गार्डन में लगा दिए तो फिर गेंदा के जो फूल होते हैं सूख जाते हैं, सूख कर ज़मीन पर ऐसे बिखर जाते हैं या फिर जिस पॉट में हम लगाए हैं उसमें भी गिर जाते हैं। फिर वापस से इनकी नर्सरी तैयार हो जाती है, इनके प्लांट लग जाते हैं। या फिर आप इनके फ्लावर को तोड़ के रख सकते हैं, अगले सीज़न के लिए उनका plantation कर दीजिए। या इनका फ्लावर आपको कहीं पर मिलता है तो लाकर आप इनकी नर्सरी तैयार कर सकते हैं, या फिर नर्सरी से इसका छोटा पौधा लाकर आप अपने गार्डन में लगा दीजिए। तो आपके गार्डन में बहुत ही ज़्यादा फ्लावर हो जाएंगे, आपकी गार्डन की खूबसूरती और बढ़ जाएगी। तो गेंदा एक बहुत ही कॉमन प्लांट है, देखने में खूबसूरत लगता है, इसकी केयर भी बहुत ज़्यादा नहीं करनी पड़ती है। तीसरा जो प्लांट है ये है गुलमेहंदी बालसम। ये बारिश के मौसम से लेके सर्दियों के मौसम में खिलती रहती है। जैसे मई जून में आप इनकी नर्सरी अगर तैयार करते हैं तो आपको अगस्त या सितंबर में इनमें फ्लावर मिल जाएंगे। अगर इनको आप अगस्त, सितंबर, अक्टूबर तक इनकी नर्सरी तैयार करते हैं तो आपको सर्दियों में इनके फ्लावर मिलेंगे। सर्दियों से लेकर आपको गर्मी तेज़ी से जब तक नहीं बढ़ जाती है तब तक इनमें फ्लावर आते रहते हैं और इनको कटिंग से भी लगाना बहुत ईजी होता है। आप इसको चाहे जैसे लगा दीजिए कि प्लांट बहुत अच्छे से लग जाता है। इसको सीड से ग्रो करना या फिर कटिंग से ग्रो करना बहुत ईजी होता है। नर्सरी पर आपको एक छोटा सा पौधा मिल जाता है तो आप लाकर अपने गार्डन में लगा सकते हैं। तो एक बार आप अपने गार्डन में गुलमेहंदी को लगा दिए तो आपके गार्डन में गुलमेहंदी नहीं ख़त्म होगी, इनकी सीड गिरती रहती है और इनके प्लांट उगते रहते हैं अपने आप ही। और जो चौथा जो प्लांट है ये है डहेलिया। डहेलिया एक ऐसा फ्लावर प्लांट है जिनके फूल काफ़ी बड़े होते हैं, देखने में बेहद खूबसूरत लगता है। सर्दियों के मौसम से लेकर गर्मियों के मौसम तक इनमें फ्लावर आते रहते हैं। इनको आप बल्ब से लगा सकते हैं। एक बार आप इनके बल्ब्स को आप अपने गार्डन में ला के लगा दीजिए, फिर इनकी बल्ब्स जब सूख जाए, जब इनके प्लांट सूख जाएं, जब गर्मी ख़त्म होती है, बारिश का मौसम आता है, तो इनकी बल्ब्स को आप सुरक्षित रख दीजिए cocopit में। फिर जैसे गर-, बारिश का मौसम ख़त्म हो, इनका आप इनके बल्ब्स को लगा दीजिए। सर्दी के मौसम शुरू होते ही इनमें फ्लावर खिलने शुरू हो जाते हैं। इनके छोटे पौधे को भी आप नर्सरी से ला के plantation कर सकते हैं। फिर इनके प्लांट को आप अगले सीज़न के लिए काट के लगा भी सकते हैं, जैसे कई सारे प्लांट आप तैयार कर सकते हैं। और जो पांचवा जो प्लांट है ये है कैलेंडुला। कैलेंडुला का जो फ्लावर होता है बहुत ही खूबसूरत होता है, इसके बिना तो गार्डन अधूरा है। अगर आप कैलेंडुला को एक बार लगाते हैं तो इनकी जो सीड तैयार होती है उसे अगले सीज़न के लिए प्लांट तैयार कर सकते हैं। कैलेंडुला जैसे सर्दी शुरू होती है तब से खिलना शुरू होता है और गर्मियों तक इनमें फ्लावर खिलते रहते हैं। तो ऐसे में इस तरीके के जो प्लांट होते हैं जिनको लगाना बहुत ही ईजी होता है, कटिंग से, और सीड से इनको आप लगा सकते हैं या फिर नर्सरी से इनके छोटे पौधे लाकर अपने गार्डन में लगा सकते हैं। इन सारे प्लांट को बहुत ज़्यादा केयर की ज़रूरत भी नहीं पड़ती है। तो ऐसे में अगर आप प्लांट लगाने के शौकीन हैं, आपसे प्लांट नहीं लगते हैं या फिर आपके पास बहुत ज़्यादा टाइम नहीं रहता कि हर सीज़न में आप फ्लावर प्लांट को लगाएँ, तो इस तरीके के जो पांच फ्लावर प्लांट हैं आप इनको चुनिए तो आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा और बहुत ज़्यादा देखभाल भी नहीं करनी पड़ती।